हेलो हेलो कौन बोल रहा है? Hi my name is Aman. Hi even my name is Aman but आप कौन से वाले अमन बात कर रहे हो? मैं बाईस साल का अमन बात कर रहा हूँ, तेरा फ्यूचर। मेरा फ्यूचर? um, मतलब मैं तेरा पास्ट हूँ। हाँ तू मेरा पास्ट, मैं तेरा फ्यूचर। हाँ वो तो ठीक है, बट तूने कॉल क्यों किया? तुझे ये बताने के लिए कि मैं तेरे लिए एक वीडियो बना रहा हूँ, तो वो देख लेना और उसको समझ लेना। मेरे लिए वीडियो? मैं तो अठारह साल का हूँ, मेरे लिए क्यों वीडियो बना रहा है? और तू वीडियो मतलब तू यूट्यूबर है? हाँ मैं यूट्यूबर हूँ। कितने सब्सक्राइबर्स है वैसे? एक लाख मेन चैनल पे और दूसरे चैनल पे पाँच हज़ार क्रॉस हो चुके हैं। क्या? What the So hello, namaste, sat Sri Akal, केम छो and welcome back to my channel. So once again we are back with this one heart to heart video जिसके अंदर I am going to give advice to the 18 year old Aman. मतलब मैं ऑब्वियसली ऐसा प्रैक्टिकली जाके दूंगा नहीं, बट आई विश जब मैं 18 साल का था तब मुझे ये बातें जो मैं आज बोलने वाला हूँ वो टाइम पे अगर मुझे किसी ने बोली होती तो शायद आज जो अपना मेन चैनल पे हंड्रेड के होने वाला है वहां पे एक मिलियन होने वाला होता, और यहाँ पे जो अपन टेन के का सोच रहे हैं वो हंड्रेड के का सोचते होते। लेकिन ठीक है, अभी जो पास्ट है वो पास्ट है, अपन उसको बदल नहीं सकते। I am very happy where I am right now, but I know one thing कि अपनी जो चुंबक आर्मी है उसमें काफी सारे लोग 16, 17, 18 इस एज ग्रुप के आजू बाजू वाले हैं। तो ये एडवाइस मान लो मैं आप लोग को ही दे रहा हूँ, बिकॉज आप लोग में मुझे 18 साल का अमन दिखता है, तो मैं आपके थ्रू अपने आप को कुछ एडवाइसेस देना चाहता हूँ। वाह अमन वाह, क्या बात बोलती है, वाह।
कोई सेंस है इस बात की?
तो एक चीज मैं पहले बता दूं that I am almost 22 years old now, और ये जो पूरा वीडियो है ये मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस था लास्ट पांच सालों में उसके ऊपर है पूरा। तो जो लोग 16, 17, 18 ये एज वाले हैं, I know आप लोग ये वीडियो देखने वाले हो, लेकिन जो 18 क्रॉस कर चुके हैं, 19, 20 एंड you know 22, 25, जो लोग मेरे से भी बड़े हो या मेरे उम्र वाले हैं, तो आप भी देख ही लो, बिकॉज आपने वीडियो पे क्लिक किया ना तो अभी 6-7 मिनट देखने में क्या ही प्रॉब्लम है, देख लो ना, शायद आप कुछ अच्छा सीख लो। Engagement OP. So now the first advice that I want to give to my 18 year old version and all of y'all वो ये है कि please start now. ये मेंटालिटी मत रखो कि एक बार कॉलेज खत्म हो जाएगा उसके बाद मैं अपना करियर चालू करूंगा और 2-3 साल मेरा करियर बन जाएगा। नहीं नहीं नहीं, एक सच्ची बात बता रहा हूँ, जब मैं कॉलेज में था, जब मैं 18 इयर्स का था, आई हैड दिस मेंटालिटी कि यार अभी कॉलेज ही तो चल रहा है, अभी अपन मजे कर सकते हैं, you know. और मेरा रूटीन यही होता था, सुबह उठने का, कॉलेज के नाम पे बंक मार के कहीं पिक्चर देखने जाने का, घूमने जाने का, फिर घर आने का और फिर सो जाने का। खाली कभी कभी मैं जिम भी चले जाता। That was one good part of mine कि मैंने हमेशा फिजिकल फिटनेस को अच्छा खासा वो रिस्पेक्ट दिया and I am working out since I am 17। तो अगर आप स्मार्ट हो और अगर आपको चाहिए तो आप एक बिजनेस चालू कर सकते हो विद नो इन्वेस्टमेंट। अगर आपको चाहिए आप कोई स्किल सीख सकते हो, अगर आपको चाहिए तो आप अपना यूट्यूब चैनल चालू कर सकते हो, जो मैं हमेशा रिग्रेट करता हूँ कि why did I not start my YouTube channel on my eighteenth birthday, क्योंकि मैं अपने एटीन्थ बर्थडे पे कहीं बाहर गया था और क्या बर्थडे मनाया था मैंने। अगर वो मेरा पहला व्लॉग होता तो आज एनीवे anyway, तो मुद्दे की बात ये है कि बॉस ये स्टूडेंट ऑफ द ईयर नहीं है और तुम्हारी लाइफ करण जौहर नहीं है कि तुम्हारा लाइफ एकदम सॉर्टेड हो जाएगा। When you are 18 start right away do not wait कि कुछ ऐसा मुहूर्त होएगा टाइम आएगा वो टाइम में मैं शुरू करूँगा फिर ऐसा। तो जो दूसरी एडवाइस है ये थोड़ी सी पर्सनल है एंड uh, मेरे को ऐसा बताने में भी थोड़ा शर्म आ रहा है because I never talked about this on the internet but बता ही देता हूँ because ये ये चीज़ काफ़ी लोग को हेल्पफुल होगी। तो when I was eighteen ठीक है तो मेरा ब्रेकअप हो गया था वो टाइम पे एकदम फ्रेश वाला ब्रेकअप हुआ था and I was in that phase जहाँ पे मैं एक्चुअली है ना अभी अडल्ट हो रहा था and I was understanding you know कि करियर कैसे बनाना है ये सब कैसे करना है एंड एकदम से मेरा ब्रेकअप हो गया था। तो मेरा ऐसा हो गया था that I used to meet her almost every day पूरा पूरा दिन फोन पे बात होती थी लेकिन फिर अचानक से ब्रेकअप हो गया एंड जो रीज़न मेरे को मिला था वो बहुत अजीब सा रीज़न था। खैर मैं इन डेप्थ नहीं जाऊंगा, वो किसी दूसरे वीडियो के लिए अपन रखेंगे। बट ऊपर ऊपर की अगर मैं बात बोलूँ तो जब मेरा ब्रेकअप हुआ था तो from the day of the breakup till the next six to seven months, ठीक है, I am not even kidding on this, I used to cry almost every day. मतलब मैं सुबह छः सात बजे उठ जाता था और मेरे को वो इतना गंदा लगता था, ऐसा लगता था कि यार लाइफ अटक गई है बिकॉज अब अब है ही नहीं ना कुछ करने के लिए। मेरा पूरा टाइम मैंने उसको ही दे दिया था एंड मैं अपने आप पे फोकस ही नहीं कर पा रहा था। और, और अब जब वो लड़की चली गई थी मेरे लाइफ से तो अब मैं क्या करूँ। तो यार ये चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि अगर आपका ब्रेकअप हो जाए ना तो प्लीज़ इस चीज़ में टाइम वेस्ट मत करो कि you know you are just sitting and doing nothing कि यार ब्रेकअप हो गया अब ज़िंदगी ख़त्म नहीं यार, नहीं ख़त्म नहीं है, यहाँ पे तुम्हारा लाइफ एक्चुअली शुरू हो रहा है। Start with something that you love doing every day and trust me, छः महीने बाद जब आप पीछे देखोगे वापस तो यूल बी हैप्पी कि आपने वो टाइम पास नहीं किया बट आपने कुछ अपने लिए किया। You know हमें हमेशा यही कहा गया है कि क्लासरूम में बैठो, पढ़ाई करो और तुम लाइफ में बहुत सक्सेसफुल हो जाओगे। तो क्लासरूम में बैठ के घंटा कुछ होने वाला है। You need to get out, you need to you need to participate in events, you need to participate in all the fest जो होते हैं, जो कॉलेजेस फेस्ट होते हैं ना, उसमें पार्टिसिपेट करो। ट्रस्ट मी, आपका जो फ्यूचर है ना एकदम मक्खन बनेगा बिकॉज वहाँ पे इतनी सारी नेटवर्किंग होती है, इतनी सारी चीज़ें आपको सीखने मिलती है, वही प्रैक्टिकल चीज़ें जो आप क्लासरूम में कभी सीख नहीं पाओगे बिकॉज क्लास में तुमको एबीसी बताया गया कि ये थियरी है बट उसका जो प्रैक्टिकल नॉलेज है वो आपको बाहर फील्ड में ही आएगा। और अगर किसी कॉलेज को मुझे एज अ चीफ गेस्ट बुलाना है तो आप बुला भी सकते।
बेटे ओ बेटे मौज कर दी।
Fourth advice, start becoming independent but do not run behind money. अब ये जो चीज़ है ये बहुत ऐसा कॉन्ट्राडिक्टिंग चीज़ है कि एक जगह मैं कह रहा हूँ कि इंडिपेंडेंट बनो बट आपको पैसे के पीछे भी नहीं भागना है, तो ये थोड़ी अलग अलग चीज़ नहीं हो गई अमन भाई। So when I was 17 18 years के अराउंड, वो टाइम पे मुझे एक्टिंग करना था, मुझे एक स्टार्टअप करना था, लाइक अ प्रॉपर स्टार्टअप जहाँ पे मैं कोई प्रोडक्ट को बेच रहा हूँ। उसके बाद मेरे को स्टॉक मार्केट के बारे में सीखना था, मुझे मुझे सारी सारी चीज़ें करनी थी एंड साइड बाय साइड मुझे बहुत सारे पैसे भी कमाने थे एंड I wanted कि हाँ भाई अपन सब कुछ करेंगे, मतलब जितने भी चीज़ें ना दुनिया में अपन सब में मास्टर हो जाएंगे। तो वो नहीं होता है, वो होता ही नहीं है। मैं मैं कह रहा हूँ ना, नहीं होता है। एक कहावत है कि अगर दो बोट पड़ी हुई है तो दोनों में पैर मत रखो, क्योंकि अगर एक भी बोट हिल गई तो आप एक्चुअली पानी में गिर जाओगे। तो सिर्फ एक ही बोट में पैर रखो और उसमें ऐसा पैर रखो कि आपको उसमें से कोई निकाल ही नहीं पाए। वाह, वाह अमन, वाह लाइफ लेसन था। तो ऐसा मत सोचो कि आप चार चीज़ें सोचो और चारों चीज़ों को एक साथ करना चालू करो। ऐसा करोगे तो आप मेंटली फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। तो कोई एक ही चीज़ को उठाओ और उसको है ना रोज सीखते जाओ थोड़ा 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 करके and after a point you will be very happy about it तो मुझे बहुत सारी चीज़ें करनी थी but but then I realise कि you know सबसे ज़्यादा मजा मुझे एक्टिंग में आता है, सबसे ज़्यादा मजा मुझे फ़िल्म मेकिंग में आता है। तो मैंने सिर्फ़ उस चीज़ को पकड़ा when I was eighteen ठीक है? अठारह साल की उम्र में मैं समझ गया था कि भाई अपने को अभी यही करना है। तो तब से आई स्टार्टेड लर्निंग थोड़ा थोड़ा अबाउट फिल्म फिर एक्टिंग डायरेक्शन ये सब के बारे में अभी भी सीख ही रहा हूँ। ऑल्सो रिमेंबर वन थिंग कि जब आप ये सब स्किल्स सीख रहे हो ना तो ऑलवेज फाइंड अ जुगाड़ कि आप थोड़ा सेल्फ इंडिपेंडेंट बनो और आप खुद से पैसा बनाना चालू करो। When I was learning about acting editing direction वगैरह तो मैं थोड़ा बहुत है ना अपना फ्रीलांस का भी काम करता था और मेरा कॉलेज लाइफ में मेरा खुद का खर्चा मेरे से ऐसा थोड़ा बहुत निकल जाता था। If you go in the western countries वहाँ पे जो टीनेजर्स होते हैं सत्रह अठारह साल के, वो लोग मैकडोनल्ड्स में काम करते हैं, वो अलग जगह जाके पार्ट टाइम काम करते हैं सो दैट वो खुद का खर्चा खुद निकाल पाए और सेल्फ इंडिपेंडेंट बन पाए and they actually become that. So now the last and the most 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 important advice for an 18 year old person मेरे तरफ से होगा कि भाई प्लीज़ आपके जो फ्रेंड्स हैं ना वो सोच समझ के बनाना। ये चीज़ें पेरेंट्स भी कहते हैं एंड ये चीज़ एक्चुअली सच है। जब आप अठारह साल के होते हो तो आपका दिमाग एक ऐसे लेवल पे होता है कि आपको जो कहते हैं, आपको जो कहा जाता है, आपको लगता है कि हाँ भाई यही सच है और मुझे यही करना चाहिए। तो जैसी आपकी कंपनी होएगी आपके कॉलेज में वैसे ही आपका मेंटालिटी बनेगा। And do not try to become like somebody because I have seen a lot of eighteen seventeen year old people जो किसी और को देख के अपनी पर्सनैलिटी बदलते हैं। यार वो चीज़ मत करो, मतलब वो कितना ही कर लोगे तुम यार, एक एक साल दो साल, उसके बाद तो तुम वही हो जो तुम खुद हो। और किसी और के लिए प्लीज़ कुछ काम करो मत, जो भी कर रहे हो ना अपने लिए करो और एकदम दिल से करो। बिकॉज ये जो पार्टीज वगैरह सब होती है मेरे को कभी पसंद ही नहीं आती थी, but since my friends used to go तो मुझे भी जाना पड़ता था वो पीयर प्रेशर में आके। तो वो चीज़ मत करो यार, क्योंकि वो वो गलत है, मतलब वो हर लेवल में गलत है, मत करो वो चीज़। And find people who are like you, exactly like you. अगर आपको बिजनेस करना है find people who are into business. अगर आपको एक्टिंग सीखनी है find people who are into film making. तो ये जो पूरा मैंने ज्ञान दिया पिछले पाँच छः सात पता नहीं कितने मिनटों में, तो ये पूरा ज्ञान है ना मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, what I have noticed in the last four five years of my college life. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो लाइक करो, नहीं पसंद आ रहेगा तो डिसलाइक करो, कमेंट करो, कुछ भी करो। अपन मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक साइनिंग ऑफ Aman Jain, शुक्रिया।